ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੀਆਂ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਰੂਬਰੂ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਅਰੈਸਟ ਵਾਰੰਟ ਜਾਰੀ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਲੁੱਕਆਊਟ ਨੋਟਿਸ ਵੀ ਜਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ।
नमस्कार दोस्तों, VHnews में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अजहर अंसारी। गणतंत्र दिवस के दिन दिल्ली में हुई हिंसा की जांच पुलिस कर रही है। लाल किले पर धार्मिक झंडा फहराने के मामले में पंजाब एक्टर दीप सिद्धू पर गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है। इस बीच दीप सिद्धू ने एक और वीडियो जारी किया है जिसमें वह कह रहा है उसने कुछ गलत नहीं किया है, वह दो दिन के बाद पुलिस के सामने पेश हो जाएगा।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਆਸ ਕਰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋਵੋਗੇ, ਤੰਦਰੁਸਤ ਹੋਵੋਗੇ। ਕੁਝ ਗੱਲਾਂ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੀਆਂ, ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਰੂਬਰੂ ਹੋ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਅਰੈਸਟ ਵਾਰੰਟ ਜਾਰੀ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਲੁੱਕਆਊਟ ਨੋਟਿਸ ਵੀ ਜਾਰੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਮੇਰੇ ਅਰੈਸਟ ਵਾਰੰਟ ਜਿਹੜੇ ਜਾਰੀ ਹੋਏ ਆ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨੀ ਪੈਣੀ ਆ। ਮੇਰਾ ਲੁੱਕਆਊਟ ਨੋਟਿਸ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਜੁਆਇਨ ਕਰੂੰਗਾ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਡਰੀਏ ਵੀ ਕਿਉਂ? ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਗਲਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਡਰੀਏ ਵੀ ਕਿਉਂ? ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਏਜੰਸੀਜ਼ ਨੂੰ, ਪੁਲਿਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਭਾਲਣ ਵਾਸਤੇ ਘਰੋਂ ਘਰੀ ਜਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣਾ, ਅਹ, ਇਹ ਖੇਚਲ ਨਾ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਆਪੇ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਦੋ ਕੁ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਆ ਜਾਊਂਗਾ ਤੇ ਆਪਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨੀ ਹੋਈ ਕਰ ਲਾਂਗੇ। ਪਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਅਫਵਾਹਾਂ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਫੈਲਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ, ਉਹ ਸਭ ਕੁਝ ਕਿਸੇ ਤੱਥ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਆ। ਤੇ ਸੱਚਾਈ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਤੱਥਾਂ ਦੇ ਆਧਾਰ ਤੇ ਰੱਖਣ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਦੋ ਕੁ ਦਿਨ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਆਪਦਾ ਪ੍ਰੂਫ ਐਵੀਡੈਂਸ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲੈਣਾ ਤੇ ਮੁੜ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਆਪਾਂ ਬਹਿ ਕੇ ਜੋ ਕਰਨਾ ਹੋਇਆ ਉਸ ਢੰਗ ਨਾਲ ਨਜਿੱਠ ਲਾਂਗੇ। ਸੋ ਜੋ ਕੁਛ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਦਰਜ ਕੀਤੀ ਆ, ਕੁਛ, ਅਹ, ਜਿਹੜੇ ਚਾਰਜਿਸ ਲਾਏ ਆ ਮੇਰੇ ਤੇ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਨਜਿੱਠਾਂਗੇ, ਉਹ ਕੋਈ ਖਾਸ ਗੱਲ ਨਹੀਂ।
साथ ही सिद्धू ने कहा कि वे मामले से जुड़ा सबूत जुटा रहे हैं, दो दिन बाद पुलिस के सामने पेश हो जाएंगे, इसलिए परिवार को परेशान ना किया जाए। बता दें कि लाल किला हिंसा मामले में पुलिस ने सिद्धू के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी किया है। आरोप है कि सिद्धू ने ही लोगों को झंडा फहराने के लिए उकसाया था। अब ये भी जानिए कि दीप सिद्धू ने इससे पहले वीडियो में क्या कहा था। इससे पहले दीप सिद्धू ने 28 january को फेसबुक पर लाइव वीडियो के दौरान कहा था कि मेरे बारे में लगातार झूठ फैलाया जा रहा है, ऐसे में सच इकट्ठा करना ज़रूरी है। जो मेरे ऊपर केस लगाए गए हैं मैं उनको लेकर अपना सबूत पेश करूंगा। वहीं Delhi Police ने 14 किसानों के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी कर दिया है। पुलिस जल्द कई किसान नेताओं के पासपोर्ट को भी जब्त करेगी, जिससे ये लोग देश से बाहर ना भाग पाए। इनमें rakesh tiket, medha pathkar, darshan pal singh, yogendra yadav के नाम भी शामिल हैं। अब जानिए दिल्ली हिंसा की जांच अब तक कहां पहुंची है। पुलिस ने अपनी जांच में अब तक करीब 38 मामले दर्ज किए हैं और लगभग 48 लोगों को गिरफ्तार कर लिया है।
पुलिस जांच के लिए सोशल मीडिया का भी सहारा ले रही है। मामले में पुलिस को हिंसा भड़काने वाली 1700 वीडियो क्लिप और सीसीटीवी फुटेज मिले हैं, जिनकी जांच की जा रही है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, क्या दीप सिद्धू पुलिस के सामने आकर अपनी गिरफ्तारी देगा? अपनी राय हमें ज़रूर लिखें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। शुक्रिया।